Once again I welcome all of you on our platform Let's Dream Together. So आज के इस सेशन में मैं आपके सामने कुछ इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स बताने वाली हूँ कि किन किन बातों का आपको ध्यान रखना है अपने इंटरव्यू के दौरान, इंटरव्यू ख़त्म होने के बाद और इंटरव्यू शुरू होने से पहले। तो वन बाय वन हम हर एक पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे और आप एंड तक ज़रूर देखिएगा। काफ़ी कुछ जो है आपके जो नॉर्मल डाउट्स होते हैं वो क्लियर हो जाएंगे इस वीडियो के थ्रू। और अगर स्टिल कोई आपका डाउट इस वीडियो को देखने के बाद रह जाता है then don't forget to put them in the comment section and there I will try my best कि आप सभी का रिप्लाई वहाँ पे दिया जाए। तो सबसे पहले हम आते हैं कि इंटरव्यू जिस दिन आपका होगा उससे पहले आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा। तो सबसे पहला आता है ड्रेस, ठीक है। तो ड्रेस कैसी पहननी है, most important question for boys and girls both, दोनों को किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है, ड्रेस अपने इंटरव्यू के लिए तैयार कैसे करनी है। तो सबसे पहला पॉइंट ये है कि अपनी ड्रेस को जितना हो सके उतना सिंपल एंड सोबर रखो। अपनी पर्सनैलिटी, फॉर एग्जांपल आपका हेयर स्टाइल कैसा है, ठीक है, उसको बिल्कुल सिंपल रखो। सिंपल इन द सेंस की मांग जो है करके जा रहे हैं। और दूसरा फॉर गर्ल्स ओपन हेयर्स में नहीं जाइएगा। ट्राई कि आप अपने हेयर्स को या तो जूड़े में उनको टाई कर लें या फिर पॉनी टेल बना लें और या फिर अपनी ब्रेड भी बना सकते हैं। तो आपके पास ये कुछ ऑप्शंस रहते हैं। उसके बाद ड्रेस में आता है कि मेनली आपको फॉर्मल ड्रेस डालनी है। फॉर्मल में क्या आ जाएगा लड़कों के लिए, नॉर्मल जो आपकी फॉर्मल शर्ट और पैंट आती है, for example white shirt and black pant, और उसके नीचे फॉर्मल जो चमड़े के शूज़ आते हैं वो आप ले सकते हैं। साथ में आप टाई भी वियर कर सकते हैं अगर आपको पहननी आती है तो। उसके बाद नेक्स्ट गर्ल्स के लिए क्या क्या ऑप्शन है। फर्स्ट ऑप्शन साड़ी, जो आपकी साड़ी है वो आप ट्राई कर सकते हैं। अगर आप उसमें ऑलरेडी कंफर्टेबल हैं, आपने पहले पहनी हुई है तो ही पहन के जाइएगा, अदरवाइज़ वहाँ पे ट्राई मत करिएगा। और साड़ी जो है आपकी कॉटन की होनी चाहिए, ऐसी ब्राइट जो है बिल्कुल नहीं होनी चाहिए कि चमक रही है वो उस पर सितारे वितारे लगे हुए हैं, तो ये चीज़ें अवॉइड करनी है। और उसके बाद सूट और सलवार भी पहन सकते हैं या फिर सूट के नीचे लेगिंग्स भी ले सकते हैं। और सूट कैसा होना चाहिए ट्राई कीजिएगा, जो सूट का जो ऊपर की जो आ, हमारा जो गला होता है उसमें फॉर्मल लुक आनी चाहिए। और फॉर्मल लुक कैसे आ सकती है, आपको कॉलर वाला सूट जो है बनवाना पड़ेगा, ठीक है। उसके साथ साथ अपने एक चीज़ का और ध्यान रखिएगा, जो आपका दुपट्टा है वो इधर उधर नहीं गिरना चाहिए, उसको पिन अप ज़रूर करके जाइएगा ताकि एक फॉर्मल लुक आए और आप उसको बार बार में ये नहीं कि उसी को छेड़ रहे हैं पूरे इंटरव्यू के दौरान।
उसके बाद शूज़ में क्या क्या ऑप्शन है, आप किसी भी शॉप पे जाइएगा, साड़ी हो गई या फिर आपका सूट हो गया, उसके नीचे आपको कुछ फॉर्मल वैलीज़ मिलती हैं तो वो आप ले सकते हैं। सो I hope आपका ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा। उसके बाद सेकंड पॉइंट पे हम चलते हैं कि जिस डॉक्यूमेंट में आपके, जिस फाइल फोल्डर में आपके डॉक्यूमेंट्स होंगे वो कैसी होनी चाहिए। तो जो आपका फाइल फोल्डर होना चाहिए काफ़ी हैंडी होना चाहिए, आप उसको इजीली अपने साथ कैरी कर पाते हो। इंटरव्यू हॉल में एंट्री करते वक्त और आते वक्त। ये नहीं है कि आप एंट्री कर रहे हो, एक साइड आपका जो फोल्डर में से आपके डॉक्यूमेंट्स नीचे गिर रहे हैं, आप उसको उठा रहे हो, तो ये सिचुएशन क्रिएट नहीं होनी चाहिए। इसीलिए कुछ अपना जो फॉइल फोल्डर है उस वो काफ़ी हैंडी सा लेके जाना ताकि आप उसको इजीली कैरी कर पाओ। नेक्स्ट पॉइंट आता है किसी भी इंटरव्यू की स्टार्टिंग कैसे होती है। ठीक है, एक रूम होता है, आपको पहले बताया जाएगा कि हाँ जी आपका नाम आ गया है और आप जाइए, आपको बुलाया गया है। ठीक है, तो आप पहला काम क्या करेंगे, एंट्री करेंगे। ठीक है, तो कहीं भी जब हम क्लास में बच्चे आते हैं तो एंट्री कर एंट्री करने से पहले पूछते हैं ना that may I come in sir, may I come in ma'am. तो इसी तरीके से आपको पहले परमिशन लेनी है। ठीक है, जैसे ही आप रूम के अंदर झांकते हैं तो टेक अ परमिशन। आपकी बॉडी लैंग्वेज जो है कुछ इस प्रकार होनी चाहिए कि आप पूरे पैनल की तरफ एक बार नज़रें घुमाते हो और फिर बोलते हो may I come in sir. Then जैसे ही वो आपको परमिशन देते हैं तो विद अ स्माइल अंदर एंट्री कीजिए और जैसे ही आप टेबल के सामने पहुंचते हो तो उनको ग्रीट करिए। ग्रीट का मतलब wish them that have a good morning sir, have a good evening sir, good afternoon sir. तो ये ग्रीट करना बिल्कुल भी ना भूलें। अब जैसे आपने जैसे ही ग्रीट किया है, अपनी मर्जी से डायरेक्टली वहाँ पे जो चेयर डली हुई होगी आपके लिए उस पर मत बैठिएगा। Don't sit there without the permission of panel. जब तक आपको पैनल परमिशन नहीं देता है तब तक आपको नहीं बैठना है। ठीक है, जैसे ही वो आपको बोलते हैं कि जो भी आपका नाम है कि सिट डाउन, तो आप उसके बाद उनको thank you बोलिएगा और ख़ुद को कंफर्टेबल करने के लिए जो आपका फोल्डर है उसको सामने जो आपकी टेबल है उस पर अच्छे सभ्य तरीके से जो है उसको रख दीजिएगा। ठीक है, और फिर उसके बाद चेयर पे बैठ जाइएगा। जैसे ही आप बैठते हैं तो अपने पोस्चर का ज़रूर ध्यान रखिएगा। एक तो आप बिल्कुल झुक के नहीं बैठे हैं, ठीक है, या फिर दूसरा जो आप बैठने के बाद अपनी लेग्स मूवमेंट नहीं कर रहे हैं। थर्ड पॉइंट हम ले सकते हैं, एक आप बिल्कुल ऐसे मतलब आपका पोस्चर ऐसा होना चाहिए कि आपके सामने वो सारे पैनल वाले आप उनको देख पा रहे हो और एक नॉर्मल आई कॉन्टैक्ट आप उनके साथ रखेंगे। और उसके साथ साथ जो है अपना कॉन्फिडेंस, बॉडी कॉन्फिडेंस ऐसा लगना चाहिए, दिखना चाहिए और होना भी चाहिए अंदर से कि yes you are confident and you gonna make it. तो ये आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना है, बेसिक चीज़ें होती हैं।
किसी भी इंटरव्यू की स्टार्टिंग फर्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से होती है। तो एक बार ये शुरू करने से पहले एक पॉइंट यहाँ पे मेरे को अभी ध्यान आया। तो जैसे ही आप बैठोगे, एक पॉइंट आ सकता है कि वो आपको ऑफ़र करे, वहाँ पे टेबल पे बॉटल्स भी रखी होती हैं, पानी के ग्लासेस भी रखे होते हैं कि आपको कंफर्टेबल फील कराने के लिए वो बोल सकते हैं कि आप पानी पीजिए, हैव वाटर। अगर आपको नहीं पी और बैठने के बाद उनको बोलेगा no thank you sir, I am comfortable, ठीक है। ऐसा बोलने के बाद फिर आपका इंटरव्यू शुरू हो जाएगा। इंटरव्यू में सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही आता है, कोई भी पैनल है वो आप में से उनमें से कोई भी, वैशाली इंट्रोड्यूस योरसेल्फ, ठीक है। ये बोलने के बाद आपको क्या करना है, अपना इंट्रोडक्शन बिल्कुल शॉर्ट एंड क्रिस्प रखिएगा, छोटा और क्रिस्पी, मतलब कि ईजिली उनको समझ आ जाए कि आपका नाम क्या है, ठीक है, और एजुकेशनल बैकग्राउंड क्या है, आपके पेरेंट्स क्या करते हैं, आपका रिटर्न का स्कोर क्या रहा है। आई होप आपको ये चारों पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे। और अगर आपने क्लियर कर लिए हैं तो कमेंट सेक्शन में अपना इंट्रोडक्शन ज़रूर दीजिएगा कि आपका नाम क्या है, एजुकेशनल बैकग्राउंड क्या है और पेरेंट्स के बारे में बताइएगा अगर आप बताना चाहते हैं। इसको आप स्किप स्किप भी कर सकते हैं, छोड़ सकते हैं, ज़रूरी नहीं है। अपने तक ही लिमिटेड इंट्रोडक्शन को मेन पॉइंट क्या है, इसको सिर्फ अपने तक ही लिमिटेड रखिएगा। इसमें आप हॉबी भी ऐड कर सकते हैं। और हाँ जी, हॉबी जो है आपकी ऐसी होनी चाहिए जो आपकी डेली लाइफ में कुछ क्वालिटी लाइफ ऐड ऑन करती है, ना कि आपका टाइम पास कराने में हेल्प करती है। तो अपनी अगर हॉबी बताते हो तो उसका एक ऐसी हॉबी बताना जो आप, जिससे उनको लगे कि हाँ ये हॉबी इसलिए इसलिए रखी है ताकि ही और she can develop herself और हिमसेल्फ इन ऑल राउंड, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कई बार क्या हो जाता है इंट्रोडक्शन के दौरान, अगर आपको लगता है आपका नाम जो है काफ़ी यूनिक है, ठीक है, तो उसका मीनिंग ज़रूर याद करके जाइएगा। कई बार आप जैसे ही इंट्रोडक्शन ख़त्म करेंगे उनका डायरेक्ट क्वेश्चन आता है कि आप what's the meaning of your name, अपने नाम का मीनिंग बताइए। तो ये आप चीज़ प्रिपेयर कर सकते हैं। उसके बाद प्रोबेबिलिटी क्या बनती है, आप टीचिंग एग्ज़ाम से रिलेटेड इंटरव्यू देने जा रहे हैं तो most important and favourite question panel का क्या हो सकता है कि वाई टीचिंग, आपने टीचिंग प्रोफेशन क्यों चूज़ किया, ठीक है, वाई यू आर हेयर. तो इस क्वेश्चन का एक अपना अच्छा सा आंसर तैयार करके जाइएगा। ये नहीं है कि आप वही सेम रिपीटेड आंसर देंगे कि टू सर्व माई कंट्री मैं जो है टीचिंग प्रोफेशन के लिए आया हूँ। वो थोड़ा आपको इंटरव्यू पैनल को जो है थोड़ा बनावटी लगेगा, तो उसको आप अच्छा बना सकते हो। For example being a teacher हम दूसरों को एजुकेट करते हैं और ख़ुद को भी अपडेट रखते हैं लाइफ टाइम, ताकि हम और बेटर तरीके से पूरी इंडिया को, अपने यूथ को एजुकेट कर पाएँ। और इसके साथ साथ टीचिंग प्रोफेशन एक ऐसा प्रोफेशन है जहाँ पे हम सोसाइटी के साथ कनेक्ट रहते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से अपने कुछ रीजंस प्रिपेयर करके जाइएगा। उसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि पूरे इंटरव्यू के दौरान आपको भाषा कौन सी यूज़ करनी चाहिए, इंग्लिश, हिंदी और बाइलिंगुअल। तो एक बार इस पॉइंट को देखते हैं कि इंग्लिश कब करनी चाहिए, हिंदी कब करनी चाहिए और बाइलिंगुअल कब करनी चाहिए। अगर आप थोड़ी मतलब होता है ना एक इंग्लिश बोल पाते हैं हल्की फुल्की कि बीच में हिंदी आ गई इंग्लिश आ गई, तो आप एक काम करिएगा, जो आपकी इंटरव्यू की स्टार्टिंग है, इंट्रोडक्शन जो है अपना प्रिपेयर करके जाइएगा कंप्लीटली इन इंग्लिश। जो अपना इंट्रोडक्शन का पार्ट है वो किस में रखिएगा, इंग्लिश में रखिएगा, ठीक है। उसके बाद अगर आपसे कोई फॉर्मल फॉर्मल इंटरव्यू के दौरान कई बार क्या होता है कुछ इनफॉर्मल डिस्कशन शुरू हो जाते हैं, तो उन इनफॉर्मल डिस्कशन के दौरान आप क्या कर सकते हैं, आप बाइलिंगुअल लैंग्वेज यूज़ कर सकते हैं, इंग्लिश भी और हिंदी भी। कुछ वोकेबलरी होती है जो आप इंटरव्यू के दौरान यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आता है कि डेमो टीचिंग। डेमो टीचिंग में जैसे कि हमने पता, हमें पता है N C F national curriculum framework, जहाँ पे मतलब कई हम पैडागोजी में भी पढ़ते हैं कि जो हमारी टीचिंग है वो मातृभाषा में होनी चाहिए। तो इसीलिए मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि अपने जो आपका डेमो टीचिंग होने वाली है, जो आप करोगे इंटरव्यू के दौरान, उसको जो है आप बाइलिंगुअल रखिएगा, दोनों भाषाओं में जो है समझाने की, एक्सप्लेन करने की कोशिश करिएगा।